नमस्कार दोस्तों, आप सबों का स्वागत है Bihar_Board_Inter Pariksha के लिए इतिहास का अति महत्वपूर्ण objective प्रश्न। दोस्तों इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें क्योंकि इसमें सभी प्रश्न बहुत ही बहुत अच्छे प्रश्न हैं जो Bihar_Board_Inter Pariksha में इतिहास में पूछे जाते हैं। तो पहला प्रश्न आप देख रहे हैं,
ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुआ था 1600 एडी में। ऑप्शन नंबर बी सही है। प्रश्न है, जगदीशपुर में अठारह के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? अठारह के विद्रोह का जगदीशपुर में किसने नेतृत्व किया था? तो वीर कुंवर सिंह ने, कुंवर सिंह ने। ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन हड़प्पा सभ्यता का नगर नहीं है? तो हड़प्पा सभ्यता का नगर नहीं है विजयनगर। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। दयाराम साहनी ने हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष की? दयाराम साहनी ने हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष की? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, 1921 ईस्वी में। दयाराम साहनी ने हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष की? 1921 ईस्वी में की। अगला प्रश्न है कि धोलावीरा किस राज्य में है? धोलावीरा किस राज्य में है? तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, गुजरात में है। अगला प्रश्न देखते हैं, हड़प्पा सभ्यता का विशाल स्नानागार किस नगर में पाया गया था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा मोहनजोदड़ो में। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। हड़प्पा सभ्यता का विशाल स्नानागार किस नगर में पाया गया था? मोहनजोदड़ो में। ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला प्रश्न है, पुरातत्विक के अंतर्गत निम्न में से कौन एक नहीं आता है? तो पुरातत्विक के अंतर्गत निम्न में से कौन एक नहीं आएगा? साहित्य। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, साहित्य नहीं आएगा। अगला प्रश्न है, लोथल किस नदी के किनारे स्थित है? लोथल किस नदी के किनारे स्थित है? तो सिंध नदी के किनारे लोथल स्थित है। प्रश्न है, राजतरंगिणी किसने लिखा था? तो राजतरंगिणी लिखा है कल्हण ने। ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न है, मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई? मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई? तो 1906 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर बी सही है। मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? 1906 ईस्वी में। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, सी राजगोपालाचारी। सी राजगोपालाचारी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी Annie Besant. Option number A सही है। प्रश्न है, द्वितीय विश्व युद्ध कब आरंभ हुआ? द्वितीय विश्व युद्ध कब आरंभ हुआ? तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, 1 सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी को।
पाकिस्तान एक स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में कब अस्तित्व में आया? पाकिस्तान एक स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में कब अस्तित्व में आया? 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को। 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को आया। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, संविधान के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? संविधान के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, Ambedkar, Bhimrao Ambedkar. Option number A सही है। प्रश्न है, भारत कब गणतंत्र हुआ? भारत कब गणतंत्र हुआ? तो 26 जनवरी 1950 को। 26 जनवरी 1950 को। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। भारत कब गणतंत्र हुआ? 26 जनवरी 1950। प्रश्न है, विक्रमादित्य की उपाधि किस सम्राट ने ग्रहण की थी? तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, चंद्रगुप्त टू ने। अशोक किस वंश का शासक था? अशोक किस वंश का शासक था? तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, मौर्य वंश का था। मौर्य मौर्य साम्राज्य का प्रथम शासक कौन था? मौर्य साम्राज्य का प्रथम शासक था Chandragupta Maurya. Option number B सही है। महाभारत की रचना किस भाषा में हुई थी? महाभारत की रचना किस भाषा में हुई थी? संस्कृत भाषा में। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। पुराणों की संख्या कितनी है? पुराणों की संख्या है अठारह। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, पुराणों की संख्या है अठारह। चौरी चौरा कांड किस वर्ष हुआ था? चौरी चौरा कांड हुआ था 1921 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। चौरी चौरा कांड कब हुआ था? 1921 ईस्वी में। प्रश्न है, साइमन कमीशन भारत कब आया? साइमन कमीशन भारत कब आया? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, 1928 ईस्वी में। प्रश्न है, डांडी किस राज्य में स्थित है? डांडी किस राज्य में स्थित है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा गुजरात में। ऑप्शन नंबर डी सही है। महात्मा गांधी ने पहला किसान आंदोलन कहाँ शुरू किया? महात्मा गांधी ने पहला किसान आंदोलन कहाँ शुरू किया? तो चंपारण में। ऑप्शन नंबर डी सही है। 1942 में कौन सा आंदोलन हुआ था? 1942 में कौन सा आंदोलन हुआ था? भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, भारत छोड़ो। रौलेट एक्ट किस वर्ष पारित हुआ? रौलेट एक्ट किस वर्ष पारित हुआ? तो 1919 ईस्वी में रौलेट एक्ट पास हुआ था। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ? जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ? 1919 ईस्वी में हुआ था। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है।
बंगाल के विभाजन की घोषणा किस वर्ष हुई थी? बंगाल के विभाजन की घोषणा हुआ था 1911 ईस्वी में। 1911 ईस्वी में बंगाल की विभाजन की घोषणा हुआ था। पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर ने किसे पराजित किया था? इब्राहिम लोधी को। इब्राहिम लोधी को पराजित किया था। ऑप्शन नंबर बी सही है। ताजमहल किस नदी के किनारे स्थित है? ताजमहल किस नदी के किनारे है? यमुना नदी के किनारे है। ऑप्शन नंबर बी सही है। विजयनगर का महानतम शासक कौन था? विजयनगर का महानतम शासक कौन था? Krishnadeva Raya. Option number B सही है। हम्पी किस राज्य से संबंधित है? हम्पी किस राज्य से संबंधित है? विजयनगर से। ऑप्शन नंबर डी सही है। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई थी? विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई थी? 1336 ईस्वी में हुई थी विजयनगर साम्राज्य की स्थापना। आईने ए अकबरी कितने भागों में विभक्त है? आईने ए अकबरी कितने भागों में विभक्त है? पांच भागों में। ऑप्शन नंबर डी सही है। अकबर का संरक्षक कौन था? अकबर का संरक्षक कौन था? तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, बैरम खान। भारत का अंतिम मुगल सम्राट कौन था? भारत का अंतिम मुगल सम्राट कौन था? तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, बहादुर शाह जाफर। बहादुर शाह जाफर। प्रश्न है, महावीर स्वामी का जन्म कब हुआ था? महावीर स्वामी का जन्म कब हुआ था? तो 540 ईसा पूर्व में। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, 540 ईसा पूर्व में। अगला प्रश्न है, दिगंबर एवं श्वेतांबर किस धर्म से संबंधित है? तो जैन धर्म से। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। दिगंबर एवं श्वेतांबर किससे संबंधित है? जैन धर्म से। प्राचीन भारत में धामा की शुरुआत किस शासक ने की थी? प्राचीन भारत में धामा की शुरुआत किस शासक ने की थी? तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, अशोक ने। अकबरनामा किसकी कृति है? अकबरनामा किसकी कृति है? तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, अबुल फजल का। अकबरनामा किसकी कृति है? अबुल फजल का। नवरत्न किसके दरबार में रहते थे? नवरत्न किसके दरबार में रहते थे? तो अकबर के दरबार में नवरत्न रहते थे। तलवंडी किसका जन्म स्थल था? तलवंडी किसका जन्म स्थल था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका गुरु नानक का। ऑप्शन नंबर बी सही है। प्रश्न है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, अजमेर में। प्रश्न है, बीजक में किसके उपदेश संग्रहित है? बीजक में। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही, कबीर का।
हेनसोंग किस देश की देश का यात्री था? हेनसोंग किस देश का यात्री था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा चीन का। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। प्रश्न है, अलबरूनी किसके साथ भारत आया था? अलबरूनी किसके साथ भारत आया था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, प्रश्न का उत्तर हो जाएगा मोहम्मद गजनी के साथ भारत आया था। ऑप्शन नंबर ए सही है। प्रश्न है, कैप्टन हॉपकिंस किस मुगल शासक के दरबार में आया था? कैप्टन हॉपकिंस किस मुगल शासक के दरबार में आया था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, जहांगीर के दरबार में आया था। प्रश्न पूछा गया था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति किस तिथि को आरंभ हुई? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति किस तिथि को आरंभ हुई? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, दस मई को। प्रश्न है, गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ स्थित है? गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ स्थित है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा मुंबई में। गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ स्थित है? मुंबई में। प्रश्न है, इंडिया गेट का निर्माण कब हुआ था? इंडिया गेट का निर्माण कब हुआ था? तो उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में। ऑप्शन नंबर ए सही है। भारत में रेलवे की शुरुआत कब हुई? भारत में रेलवे की शुरुआत कब हुई? तो अठारह सौ तिरपन में। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही, अठारह सौ तिरपन में। प्रश्न है, वास्को डी गामा भारत कब आया? वास्को डी गामा भारत कब आया? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका चौदह सौ अंठानवे में। ऑप्शन नंबर ए सही है। प्रश्न है, भगत सिंह को फांसी कब दी गई? भगत सिंह को फांसी कब दी गई? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी को। तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी को।
राखल दास बनर्जी को मोहनजोदड़ो के अवशेष किस वर्ष मिले? राखल दास बनर्जी को मोहनजोदड़ो के अवशेष किस वर्ष मिले? ऑप्शन है 1920 ईस्वी में, ऑप्शन बी 1921 ईस्वी में, ऑप्शन सी 1922 ईस्वी में, ऑप्शन डी 1923 ईस्वी में। तो इस प्रश्न का उत्तर अगर आप सी सोचे हैं तो बिल्कुल सही सोचे हैं, 1922 ईस्वी में राखल दास बनर्जी को मोहनजोदड़ो के अवशेष मिले थे। अगला प्रश्न है, हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? Sindhu, Beas, option C Sutlej, option D Ravi. तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका रावी नदी। हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? रावी नदी के किनारे स्थित है। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी निवासियों को किस धातु का ज्ञात नहीं था? सिंधु घाटी निवासियों को किस धातु का ज्ञात नहीं था?
तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा लोहा। सिंधु घाटी निवासियों को किस धातु का ज्ञात नहीं था? लोहा। लोहा धातु का ज्ञात नहीं था। ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला प्रश्न आपका, सिंधु घाटी सभ्यता में विशाल स्नानागार के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए? सिंधु घाटी सभ्यता में विशाल स्नानागार के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल सही है, मोहनजोदड़ो से। अगला प्रश्न है, अशोक किस वंश के शासक थे? अशोक किस वंश के शासक थे? तो इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा कमेंट बॉक्स में दें। अशोक किस वंश के शासक थे? तो अशोक था मौर्य वंश के शासक, मौर्य वंश के। ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न है, एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण किस राजवंश ने किया? एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण किस राजवंश ने किया? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल सही है, राजकूटों ने। एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण किसने करवाया? राजकूटों ने। ऑप्शन नंबर डी सही है। अगला प्रश्न है, लोथल स्थित है। लोथल स्थित है कहाँ? गुजरात में, पश्चिम बंगाल में, ऑप्शन सी राजस्थान में, ऑप्शन डी पंजाब में। तो लोथल स्थित है गुजरात में। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। लोथल कहाँ है? गुजरात में। अगला प्रश्न है, प्रयाग प्रश्न की रचना किसने की? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल सही है, हरिसेन ने। हरिसेन ने। अगला प्रश्न है, अर्थशास्त्र और इंडिका से किस राजवंश के विषय में जानकारी मिलती है? अर्थशास्त्र और इंडिका के किस राजवंश के विषय में जानकारी मिलती है? मौर्य वंश के, कुषाण वंश के, सातवाहन वंश के, ऑप्शन डी या गुप्त वंश के। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल सही है, मौर्य वंश के। अर्थशास्त्र और इंडिका से किस राजवंश की जानकारी मिलती है? मौर्य वंश के। ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध ग्रंथ इंडिका रचना किसने की थी?
प्रसिद्ध ग्रंथ इंडिका रचना किसने की थी? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल सही है, मेगास्थनीज ने। ऑप्शन नंबर बी सही है। इंडिका का रचना, र, र, रचनात्मक कौन है? रचना करने वाला मेगास्थनीज। अगला प्रश्न है, महाभारत युद्ध कितने दिनों तक चला? महाभारत युद्ध कितने दिनों तक चला? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल सही है, महाभारत का युद्ध 18 दिन तक चला था। अगला प्रश्न है, महाभारत की रचना किस भाषा में हुई? महाभारत की रचना किस भाषा में हुई? Option A Sanskrit, option B Pali, option C Prakrit या डी हिंदी। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल सही है, महाभारत की रचना हुई थी संस्कृत भाषा में। ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला प्रश्न है, पुराणों की संख्या कितनी है? पुराणों की संख्या कितनी है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल सही है, पुराणों की संख्या 18 है। अगला प्रश्न है, भगवान महावीर ने पार्श्वनाथ के सिद्धांत में नया सिद्धांत क्या जोड़ा? भगवान महावीर ने पार्श्वनाथ के सिद्धांत में नया सिद्धांत क्या जोड़ा? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल सही है, ब्रह्मचर्य। क्या जोड़ा? ब्रह्मचर्य का। ऑप्शन नंबर डी सही है। अगला प्रश्न है, त्रिपिटक साहित्य है, त्रिपिटक साहित्य है किसका? जैन धर्म का, बौद्ध धर्म का, शैव धर्म का या वैष्णव धर्म का? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल सही है, त्रिपिटक साहित्य है बौद्ध धर्म का, बौद्ध धर्म का। ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न है, तलवंडी में किस प्रसिद्ध संत का, संत का जन्म हुआ था? तलवंडी में किस प्रसिद्ध संत का जन्म हुआ था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी सही है, गुरु नानक का, गुरु नानक का। तलवंडी में किस प्रसिद्ध संत का जन्म हुआ था? गुरु नानक का। ऑप्शन नंबर डी सही है। अगला प्रश्न है, इब्न बतूता ने अपनी यात्रा का विवरण किस भाषा में लिखा था? इब्न बतूता ने अपनी यात्रा का विवरण किस भाषा में लिखा था?
अरबी भाषा में। ऑप्शन नंबर डी सही है, अरबी भाषा में लिखा था। अगला प्रश्न है, अलबरूनी किसके साथ भारत आया था? अलबरूनी किसके साथ भारत आया था? इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, मोहम्मद गजनवी। मोहम्मद गजनवी के साथ आया था अलबरूनी। ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न है, इब्न बतूता किस देश का निवासी था? इब्न बतूता किस देश का निवासी था? अगला प्रश्न है आपका, शेख मुउद्दीन चिश्ती की दरगाह स्थित है। शेख मुउद्दीन चिश्ती की दरगाह स्थित है। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका अजमेर में। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। शेख मुउद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ है? अजमेर में। ऑप्शन नंबर डी सही है। अगला प्रश्न है, उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन का आरंभ किस संत ने किया? उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन का आरंभ किस संत ने किया? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, रामानंद ने। रामानंद ने उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन का आरंभ किया। अगला प्रश्न है आपका, आईने ए अकबरी किसने लिखा? आईने ए अकबरी किसने लिखा? तो आईने ए अकबरी लिख, लिखा है अबुल फजल ने। अबुल फजल ने। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, अबुल फजल। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, हरिहर और बुक्का। हरिहर और बुक्का दोनों भाई थे, भाई था हरिहर और बुक्का ने। अगला प्रश्न है, पुर्तगालियों ने गोवा पर कब अधिकार किया? पुर्तगालियों ने पुर्तगालियों ने गोवा पर कब अधिकार किया? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, 1510 ईस्वी में। 1510 ईस्वी में। गोपुरम का संबंध है, गोपुरम का संबंध है किससे? गोपुरम का संबंध है मंदिरों से। ऑप्शन नंबर डी सही है, मंदिरों से। अगला प्रश्न है 26 नंबर, आईने ए अकबरी कितने भागों में विभक्त है? आईने ए अकबरी कितने भागों में विभक्त है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, 5 भागों में। अगला प्रश्न है, अकबरनामा की रचना किसने की? अकबरनामा की रचना किसने की?
तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, अबुल फजल ने। अकबरनामा की रचना किसने की थी? अबुल फजल ने। ऑप्शन नंबर डी सही है। अगला प्रश्न है, कुतुब मीनार का निर्माण किसने शुरू किया था? कुतुब मीनार का निर्माण किसने शुरू किया था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, कुतुब मीनार का निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने शुरू करवाया था। अगर दोस्तों पूछ दिया जाए कि कुतुब मीनार का निर्माण पूरा किसने करवाया, पूरा किसने करवाया, तो इल्तुतमिश हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। लेकिन अभी यहाँ प्रश्न में क्या पूछ रहा है कि कुतुब मीनार का निर्माण किसने शुरू किया, तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने शुरू किया था। अगला प्रश्न है, औरंगजेब ने अपने जीवन का अंतिम भाग बिताया। औरंगजेब ने अपने जीवन का अंतिम भाग बिताया, कहाँ बिताया? ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही सोचे आप, दक्षिण भारत में बिताया। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। औरंगजेब ने अपने जीवन का अंतिम भाग कहाँ बिताया था? दक्षिण भारत में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन मुगल बादशाह आलमगीर, आलमगीर के नाम से जाना जाता है? निम्नलिखित में से कौन बादशाह आलमगीर के नाम से जाना जाता था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, औरंगजेब। औरंगजेब आलमगीर के नाम से जाना जाता था। अगला प्रश्न है, पानीपत का प्रथम युद्ध किस वर्ष हुआ? पानीपत का प्रथम युद्ध किस वर्ष हुआ? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, 1526 ईस्वी में। पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? 1526 ईस्वी में। प्रश्न है, दामिन ई को क्या था? दामिन ई को क्या था? तो दामिन ई को भूभाग था। ऑप्शन नंबर ए सही है, भूभाग। अगला प्रश्न है, संथाल विद्रोह का नेता कौन था? संथाल विद्रोह का नेता कौन था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, सिद्धो। अगला प्रश्न है, कॉर्नवालिस कोड बना, कॉर्नवालिस कोड बना सत्रह सौ तिरानवे में। कब बना? सत्रह सौ तिरानवे में। कॉर्नवालिस कोड कब बना? सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में। ऑप्शन नंबर डी सही है। अगला प्रश्न है, अठारह सौ संतावन का विद्रोह आरंभ हुआ। अठारह सौ संतावन का विद्रोह आरंभ हुआ कब हुआ? 10 मई को मेरठ दिल्ली में। अठारह सौ संतावन का विद्रोह 10 मई को मेरठ दिल्ली में हुआ था। ऑप्शन नंबर ए सही है, 10 मई को शुरू हुआ था। अगला प्रश्न है आपका, गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण कब हुआ? गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण कब हुआ? गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण हुआ था 1911 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला प्रश्न है, ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, 1600 ईस्वी में। ईस्ट इंडिया कंपनी का स्थापना कब हुआ था? 1600 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला प्रश्न आपका, जलियांवाला बाग हत्याकांड किस वर्ष हुआ? जलियांवाला बाग हत्याकांड किस वर्ष हुआ? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, 1919 ईस्वी में। जलियांवाला बाग हत्याकांड किस वर्ष हुआ था? 1919 ईस्वी में हुआ था। अगला प्रश्न आपका, डांडी किस राज्य में स्थित है? डांडी किस राज्य में स्थित है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, गुजरात में। डांडी किस राज्य में है? गुजरात में। अगला प्रश्न है, गांधी जी ने असहयोग आंदोलन किस वर्ष आरंभ किया? गांधी जी ने असहयोग आंदोलन किस वर्ष आरंभ किया? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, 1920 ईस्वी में। गांधी जी ने असहयोग आंदोलन कब आरंभ किया था? 1920 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, बिहार में चंपारण सत्याग्रह कब शुरू हुआ? बिहार में चंपारण सत्याग्रह कब शुरू हुआ? तो 1917 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न है, पूना समझौता किस वर्ष हुआ था? पूना समझौता किस वर्ष हुआ था? तो पूना समझौता हुआ था 1932 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। पूना समझौता किस वर्ष हुआ था? 1932 ईस्वी में हुआ था। अगला प्रश्न आपका, भारतीय संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? भारतीय संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, B R Ambedkar. B R Ambedkar. अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुसार संप्रभु संप्रभुता निहित है। भारतीय संविधान के अनुसार संप्रभुत्व निहित है। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका संविधान में। ऑप्शन नंबर डी सही है। अगला प्रश्न है, स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? तो सी राजगोपालाचारी।
जब भारत स्वतंत्र हुआ तो उस समय गवर्नर जनरल कौन बना भारत का? सी राजगोपालाचारी, ये भारतीय थे। अगला प्रश्न है, भारत छोड़ो आंदोलन किस वर्ष हुआ? भारत छोड़ो आंदोलन किस वर्ष हुआ? तो इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? कमेंट बॉक्स में उत्तर दें। भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था 1942 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर डी सही है, 1942 ईस्वी। अगला प्रश्न है, संथाल विद्रोह कब हुआ? संथाल विद्रोह कब हुआ? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, 1855 ईस्वी में संथाल विद्रोह हुआ था, 1855 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई? ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी 1600 ईस्वी एडी में, 1600 एडी में। ऑप्शन नंबर ए सही है। प्रश्न है, बिहार में चंपारण सत्याग्रह कब शुरू हुआ? बिहार में चंपारण सत्याग्रह कब शुरू हुआ? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, 1917 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? तो इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में दीजिए। 1885 ईस्वी में, 1885 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है।
स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, सी राजगोपालाचारी। अगला प्रश्न पूछा गया था कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी तो Annie Besant. Option number A बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न पूछा गया था, जय हिंद का नारा किसने दिया था? जय हिंद का नारा किसने दिया था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। अगला प्रश्न पूछा गया था, द्वितीय विश्व युद्ध कब आरंभ हुआ था? द्वितीय विश्व युद्ध कब आरंभ हुआ था? तो 1 सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी को आरंभ हुआ था। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न पूछा गया था कि पाकिस्तान एक स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में कब अस्तित्व में आया? तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को पाकिस्तान एक स्वतंत्र रूप में स्वतंत्र रूप से अस्तित्व में आया। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस। अगला प्रश्न पूछा गया था कि संविधान के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? संविधान के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो Bhimrao Ambedkar. Option number A बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है आपका,
भारत कब गणतंत्र बना? भारत कब गणतंत्र बना? तो 26 जनवरी 1950 को भारत गणतंत्र बना। अगला प्रश्न पूछा गया था आपको, स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका Vallabh Bhai Patel, option number A बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, पाकिस्तान का पहला प्रधानमंत्री कौन था? पाकिस्तान का पहला प्रधानमंत्री कौन था? तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, लियाकत अली। अगला प्रश्न है, गे, गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ है? गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ है? तो मुंबई में, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, इंडिया गेट का निर्माण कब हुआ था? इंडिया गेट का निर्माण कब हुआ था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा 1911 ईस्वी में इंडिया गेट का निर्माण हुआ था, जो दिल्ली में है। प्रश्न है, भारत में रेलवे की शुरुआत कब हुई? भारत में रेलवे की शुरुआत कब हुई? तो अठारह सौ तिरपन ईस्वी में, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। प्रश्न है, Vasco da Gama, Vasco da Gama Bharat कब आया? वास्को डी गामा भारत कब आया? तो आप सभी भी जानते हैं चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में आया था। अगला प्रश्न है, साइमन कमीशन काल में भारत में धन प्रवास का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? तो Dada Bhai Naoroji, option number B सही है। अगला प्रश्न है, भगत सिंह को फांसी कब दी गई? भगत सिंह को फांसी कब दी गई? तो 23 मार्च 1931 को, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, महावीर स्वामी का जन्म कब हुआ था? महावीर स्वामी का जन्म कब हुआ था? तो 540 ईसा पूर्व में हुआ था, ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला प्रश्न है, श्वेत दिगंबर एवं श्वेतांबर किस धर्म से संबंधित है? तो जैन धर्म से संबंध, सॉरी दोस्त, हाँ जैन धर्म से संबंधित है, जैन धर्म से। अगला प्रश्न है, चौरी चौरा कांड किस वर्ष हुआ था? चौरी चौरा कांड किस वर्ष हुआ था? तो चौरी चौरा कांड हुआ था उन्नीस सौ उन्नीस सौ बाईस ईस्वी, उन्नीस सौ बाईस ईस्वी। चौरी चौरा कांड कब हुआ था? उन्नीस सौ बाईस ईस्वी, ऑप्शन नंबर डी सही है। अगला प्रश्न है, शेरे ए पंजाब के नाम से किसे जाना जाता है? शेरे ए पंजाब के नाम से किसे जाना जाता है? तो लाला लाजपत राय को शेरे ए पंजाब के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न आपका, साइमन कमीशन भारत कब आया? साइमन कमीशन भारत कब आया? तो 1928 ईस्वी में साइमन कमीशन भारत आया था। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्न में से कौन सा आंदोलन दांडी मार्च से शुरू हुआ? दांडी मार्च से शुरू हुआ। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा असहयोग आंदोलन, असहयोग आंदोलन, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न आपका, डांडी किस राज्य में स्थित है? डांडी किस राज्य में स्थित है? गुजरात में। ऑप्शन नंबर डी सही है। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी ने पहला किसान आंदोलन कहाँ से आरंभ किया? महात्मा गांधी ने पहला किसान आंदोलन कहाँ से आरंभ किया था? चंपारण से। ऑप्शन नंबर डी सही है। अगला प्रश्न है, 1942 में कौन सा आंदोलन हुआ था? 1942 में कौन सा आंदोलन हुआ था? भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था। ऑप्शन नंबर डी सही है। अगला प्रश्न है, रौलेट एक्ट किस वर्ष पारित हुआ? रौलेट एक्ट किस वर्ष पारित हुआ था? तो रौलेट एक्ट पारित हुआ था 1919 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था 1919 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। प्रश्न है, बंगाल के विभाजन की घोषणा किस वर्ष हुई? बंगाल के विभाजन की घोषणा हुआ था 1905 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला प्रश्न है कि निकाय के अनुसार महाजनपदों की संख्या कितनी थी? तो 16। ऑप्शन नंबर बी सही है, 16। अगला प्रश्न है, मगध साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? मगध साम्राज्य की स्थापना की थी बिंबिसार ने। ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला प्रश्न है आपका, चंद्रगुप्त मौर्य का शासनकाल था। चंद्र, चंद्रगुप्त मौर्य का शासनकाल था। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, प्रश्न है, विक्रमादित्य की उपाधि किस सम्राट ने ग्रहण की थी? तो चंद्रगुप्त टू ने। ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न है, अशोक किस वंश का शासक था? अशोक किस वंश का शासक था? तो मौर्य वंश का। ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न है, मौर्य साम्राज्य का प्रथम शासक कौन था? मौर्य साम्राज्य का प्रथम शासक था Chandragupta Maurya. Option number B बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है आपका, निम्न में कौन हड़प्पा सभ्यता का नगर नहीं है? निम्न में कौन हड़प्पा सभ्यता का नगर नहीं है? तो विजयनगर। ऑप्शन नंबर डी सही है। अगला प्रश्न है, जेम्स जॉन्स ने एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना कब की थी? तो सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में। ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला प्रश्न है, दयाराम साहनी ने हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष की? दयाराम साहनी ने हड़प्पा सभ्यता की खोज की थी 1921 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला प्रश्न है, धोलावीरा किस राज्य में है? धोलावीरा गुजरात राज्य में है। ऑप्शन नंबर सी सही है।